कंस्ट्रक्शन का टॉपिक चल रहा था 11.2 एक्सरसाइज थी। क्वेश्चन नंबर पहले और सेकंड, फर्स्ट एंड सेकंड हम कर चुके हैं। अब मैं लेके आया हूँ question number three, draw a circle. हमें एक सर्कल ड्रॉ करना है जिसकी रेडियस कितनी हो, तीन सेंटीमीटर। देखो इससे पहले वाली वीडियो अगर आपने ना देखी हो तो पहले उसको जरूर देखें, उसके बाद ये शुरू करना। तो देखो ड्रा ए सर्कल, हमें सर्कल ड्रॉ करना है, वो फिर रेडियस कितनी, थ्री सेंटीमीटर, जिसकी रेडियस कितनी हो, तीन सेंटीमीटर। तो देखो तो देखो हम स्केल की सहायता से इसको प्रकार पेंसिल को हम क्या है कि तीन सेंटीमीटर खोल लेते हैं। तो तीन सेंटीमीटर खोल लेते हैं तो देखो ये तीन सेंटीमीटर हमारे पास है। फिर उसी हिसाब से हम क्या बनाएँगे, इसका एक सर्कल ड्रॉ करेंगे। तो सर्कल ड्रॉ करेंगे, एक तो हमें क्या लेना पड़ेगा, सेंटर लेना पड़ेगा। तो सेंटर हम यहाँ मान लेते हैं ये वाला पॉइंट, तो यहाँ एक सेंटर मान लिया। तो इसी सेंटर से हमें क्या है, थ्री सेंटीमीटर का एक सर्कल खींचना है। जैसे हमने ये वाला खींच दिया, तो ये हमने क्या कर दिया, सर्कल खींच दिया है। उसके बाद देखो ये हमारे पास क्या आ गया, इसका एक सेंटर पॉइंट आ गया। इसको कोई भी नाम दे दें, ओ नाम दे दो, चाहे नाम अपनी तरफ से कुछ भी दे सकते हो आप, ए बी या कुछ भी। उसके बाद हमें आगे स्टेटमेंट पढ़े, take two point P and Q. दो पॉइंट लेने हमें, कौन से, पी और क्यू। नाम पहले स्पेशली दिया हुआ है, पी और क्यू मानने हमें, क्या मानने हैं, on one of its external diameter. Diameter मतलब क्या होता है, अगर हम इसको सर्कल की दोनों तरफ अगर मिला देते हैं तो ये वाली तो होती है रेडियस, और बताया था अगर इस तरफ और मिला देते, दोनों तरफ मिला देते हैं सर्कल के सेंटर से होता हुआ, अगर दोनों तरफ मिलाते हैं तो वो क्या हो जाती है इसकी, वो डायमीटर हो जाता है। तो हमें क्या करना है, ये वाला, तो ये हमारे पास क्या हो जाता है, डायमीटर। अब इसको कोई भी नाम दे सकते हो, ए और बी। और पी और क्यू कहाँ पे दे रखे थे, देखो ये वाले पी और क्यू नहीं दे रखे, पी और क्यू क्या दे रखे हैं, वे पॉइंट जो एक्सटर्नल, एक्सटेंडेड मतलब क्या होता है, बढ़ाना, किसको, डायमीटर को हमें दोनों तरफ बढ़ाना है। ईच ऑफ एट मतलब दोनों तरफ, ईच मतलब एक प्रत्येक दिशा में, at a distance seven centimetre from its centre, centre से सात सेंटीमीटर की दूरी पर डायमीटर को दोनों तरफ बढ़ाना है, और उन पॉइंटों को नाम देना है P and Q. Draw a tangent, और दूसरी बात ये भी देखो, to the circle of these point P and Q, in P और क्यू पॉइंटों से हमें इस सर्कल के ऊपर क्या खींचने हैं, टेंजेंट खींचने हैं। अगर ये यहाँ पे होते पी और क्यू तो इससे कोई टेंजेंट खींच ही नहीं सकता था, सर्कल के पॉइंट से सर्कल के ऊपर टेंजेंट थोड़ी ना खींचता। तो अब हमारे पास क्या है, टेंजेंट के क्या है, बाहर है ये, और कितने सेंटीमीटर दूर है, सेंटर से सात सेंटीमीटर की दूरी पर डायमीटर को जब बढ़ाएँ, ईच ईच मतलब दोनों तरफ, एक एक्सटेंडेड मतलब बढ़ाना, दो पॉइंट मिलेंगे पी एंड क्यू। तो देखो हम सात सेंटीमीटर इसको बढ़ाते हैं, तो हम स्केल की सहायता से इसको मापे हैं। तो देखो यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ से सात सेंटीमीटर की दूरी पर एक पॉइंट बना देते हैं, फिर इसको क्या कर देते हैं, मिला देते हैं। ऐसे यहाँ पे भी क्या कर देते हैं, सात सेंटीमीटर की दूरी पर एक पॉइंट लेते हैं, जैसे पॉइंट ये आ गया। इन दोनों पॉइंटों को मिला देते हैं। तो एक बार मैं मिला देता हूँ, फिर देख। तो देखो हमने इन पॉइंटों को मिला दिया है और इनको नाम दे, यहाँ पे देखो ये भी सेंटर से कितनी दूर है, सात सेंटीमीटर दिखा दें हम, और ये भी सेंटर से कितनी दूर है, सात सेंटीमीटर। आप दिखाना चाहो तो दिखा सकते हैं ये वाला पोर्शन। तो उसके बाद हमें क्या करना है, एक तरफ तो क्या मानना है पी, चाहे कौन सी भी तरफ पी मान लो, और उसके दूसरी तरफ क्या मान लेते हैं हम, क्यू मान लेते हैं। हमने क्या किया, सेंटर से सात सेंटीमीटर की दूरी पर दो बिंदु ले लिए, पी एंड क्यू ले लिए। अब इस पी से, पी से और क्यू से इस सेंटर के ऊपर सेंटर को लेते हुए हमें क्या खींचनी है, टेंजेंट खींचनी है, पी से भी और क्यू से भी। अब ये तो है नहीं कि हम देखो पी से इस तरफ यहाँ खींच दे, एक टेंजेंट यहाँ खींच दे, ऐसा हम संभव नहीं कर सकते, क्योंकि जब तक हमें गी हम बना नहीं ले कि यहाँ पे सर्कल के ऊपर किस पॉइंट के ऊपर हमें टेंजेंट खींचे, तो वो कैसे पता चलेगा। मैंने बताया था आपको आधे से ज्यादा इन दोनों पॉइंटों का, जैसे जिसके ऊपर से खींचना हमें उसका पहले आधा कर लेंगे। जैसे इस सर्कल का कौन से का भी हम क्या कर लें, हाफ कर लेते हैं, दोनों का सेम होगा पोर्शन, तो एक का मैं करवा देता हूँ। जैसे यहाँ से हम इसका आधा कर लेते हैं, तो एक चाप यहाँ एक यहाँ, इस पॉइंट से पी से, और एक बार क्या है यहाँ से ओ से, एक बार चाप यहाँ और एक बार चाप यहाँ। तो देखो इसको बाइसेक्ट कर दिया हमने। तो यहाँ से बाइसेक्ट करने के बाद इससे स्केल की सहायता से इनको मिला देते हैं। तो इनको अगर मिलाएं, इनको यहाँ से मिला देते हैं, एक तो पॉइंट यहाँ से मिल जाएगा, थोड़ा सा एक यहाँ से जब मिलाएंगे तो एक यहाँ आ जाएगा और एक यहाँ आ जाएगा। ठीक है, ये हमने मिला दिया। या पूरा एक बार ये यहाँ से हमने मिला दिया है। और ये वाला जो पॉइंट बनेगा यहाँ पे, इस पॉइंट को कोई और नाम दे देते हैं, जैसे एम नाम दे दिया हमने। देखो एम पॉइंट से हम क्या करेंगे, अब एक नया सर्कल ड्रॉ करेंगे, जितनी एम ओ जितनी रेडियस लेकर के। हम क्या करेंगे, एम ओ जितनी रेडियस लेकर के एम से ओ जितना प्रकार खोल करके, एम से ओ जितना प्रकार खोल करके, और ये वाला हम क्या कर देंगे, एक सर्कल ड्रॉ कर देंगे। और जो हमारे पास ये वाला जो ओल्ड पुराना सर्कल था, इसके ऊपर जहां भी इसने कट किया है, ये पॉइंटों को और नाम दे करके यही क्या हो जाएंगे, इन्हीं पॉइंटों से हम इसके ऊपर क्या खींच सकते हैं, टेंजेंट। मतलब हमें सर्कल के ऊपर वैसा पॉइंट देखना है कि कहाँ पे हम टेंजेंट ड्रॉ करें इस पी पॉइंट से, तो वो पॉइंट कहाँ से मिलेगा, ये जो नया सर्कल ड्रॉ किया है, जो सर्कल पुराने को काटेगा, वो पॉइंट जो हो जाएगा हमारे पास वो है हमारे पास इसका ये वाला जो पॉइंट है इसको नाम दे दे और इसको अलग से नाम दे दें। इसको नाम दे देते हैं हम सी और इसको नाम दे देते हैं डी। तो एक बार पी और सी को मिला दें, एक बार पी और डी को मिला देते हैं। तो एक बार स्केल की सहायता से मैं इनको मिला देता हूँ। ये स्केल की सहायता से मैंने पी और सी को मिला दिया और पी और डी को मिला दिया। तो ये था हमारे पास इस टेंजेंट पी पॉइंट से तो हमने दो पॉइंट खींच दिए, एक तो सी और एक डी, दो टेंजेंट हमने ये खींच दिए। ऐसे ही बिल्कुल क्यू पॉइंट से बिल्कुल सेम डिटो प्रोसेस होगी। पहले इस ओ और क्यू का आधा कर लेंगे, मतलब बाइसेक्टर कर लेंगे। बाइसेक्ट करने के बाद जो पॉइंट यहाँ मिलेगा उससे इस ओ तक दूरी तक सर रेडियस लेकर के सर्कल खींचेंगे और सर्कल खींचने के बाद जहाँ पे पुराने सर्कल को टच करेगा उसको मिला देंगे, वही क्या उसे क्या हो जाएँगे, टेंजेंट हो जाएँगे। तो जैसे हमने पी से ये काम किया है वैसा ही काम क्या उसे करना है। तो एक तो पी से टेंजेंट खींचेंगे और एक क्यू से। और क्वेश्चन में भी यही बोला गया था कि हमें पी और क्यू दोनों से क्या खींचने हैं, tangent. These two point P and Q से हमें ड्राई टेंजेंट, टेंजेंट खींचने हैं। तो ये था हमारे पास क्वेश्चन नंबर थ्री। ये हाफ बचा हुआ है, ये कंप्लीट करना। अगर ना आए किसी को प्रॉब्लम है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं इसके लिए स्पेशल दोबारा से इसको कंप्लीट कराऊंगा। तो इसको आप एक बार ट्राई करना। और फिर लाइनें मैंने फर्स्ट में बता रखे हैं वैसी लाइनें बनानी है, ना समझ में आए तो एक बार कमेंट करना, लाइनें दोबारा बनवानी हो तो दोबारा बना देंगे। ठीक है, धन्यवाद।